यदि आप टू व्हीलर या फिर फोर व्हीलर कोई भी व्हीकल रखते हैं जो पेट्रोल, डीजल या फिर सीएनजी से चलता है तो आपने Polution पर्ची जरूर बनवाई होगी और इसके लिए आप प्रदूषण जांच केंद्र पे जरूर गए होंगे। और आपके मन में ये क्वेश्चन भी जरूर आया होगा कि ये Polution जो जांच केंद्र हैं वो कैसे ओपन होते हैं, किस प्रकार से सरकार के द्वारा इसके लिए लाइसेंस मिलता है या फिर कितना खर्चा इसके अंदर होता है और कितनी कमाई हो सकती है। ये बहुत सारे क्वेश्चन बहुत सारे पर्सन के मन में आते हैं। तो आज की वीडियो में इसी ऊपर डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार से आप अपना Polution check center open कर सकते हैं, इसके लिए किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी, कैसे लाइसेंस मिलेगा, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं और सबसे बड़ी बात इसके अंदर कितनी कमाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं Polution check center के बारे में। तो दोस्तों Polution check center या फिर तो दोस्तों जी प्रदूषण जांच केंद्र या फिर Polution check center की बात करें तो ये ऐसे केंद्र होते हैं जहां पे जाके आप अपने व्हीकल की Polution पर्ची बनवाते हैं। यदि आप फोर व्हीलर रखते हैं, यदि आप टू व्हीलर रखते हैं तो आपको Polution पर्ची लेना जरूरी है, क्योंकि ये सरकार के नियम है और नियम के अकॉर्डिंग आपको एक साल, छः महीने, दो साल, पाँच साल की पर्ची बनवाना जरूरी है, जिससे आपके जो भी व्हीकल है उसके डॉक्यूमेंट पूरे हो। और दोस्तों यदि आपके पास Polution पर्ची नहीं है तो आपका पाँच से दस हज़ार रुपये का चालान हो सकता है। इसलिए दोस्तों आपको जगह जगह के ऊपर प्रदूषण जांच केंद्र मिल जाएंगे और बहुत सारे लोग हैं जो अपने व्हीकल की वहाँ पे पर्ची बनवाते हैं। और दोस्तों ये एक ऐसी business अपॉर्चुनिटीज है जिसके अंदर आपको कस्टमर ढूंढने नहीं पड़ते, कस्टमर खुद आते हैं और आपको पैसे देके जाते हैं। तो दोस्तों जी आप भी अपना एक अच्छा business सेटअप करना चाहते हैं और आप टेंथ या प्लस टू पास है और कम इन्वेस्टमेंट आपके पास, तो आप अपना एक Polution check center या फिर प्रदूषण जांच केंद्र ओपन कर सकते हैं और बढ़िया कमाई इस business के अंदर कर सकते हैं। सबसे पहले बात आएगी यदि आप Polution check center या फिर प्रदूषण जांच केंद्र ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों जी रिक्वायरमेंट की बात करें तो सबसे पहले दोस्तों आपके पास होना चाहिए लाइसेंस, आपको इसके लिए लाइसेंस लेना पड़ता है। उसके बाद दोस्तों आपके पास होनी चाहिए इन्वेस्टमेंट, कम से कम डेढ़ लाख रुपए से दो लाख रुपए के बीच आपके पास इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। और आपको वो जगह देखनी है जहाँ पे आपको अपना Polution check center open करना है। ये दोस्तों पेट्रोल पंप भी हो सकता है, पेट्रोल पंप सबसे बेस्ट लोकेशन होती है क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा व्हीकल आते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके पास अपने सभी जरूरी डॉक्यूमेंट होने चाहिए एजुकेशन के और पर्सनल। उसके बाद आपके पास एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन और आपके पास इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन होना चाहिए। इसके साथ दोस्तों आपके पास जीएसटी नंबर भी होना सबसे ज़रूरी है। और इसके साथ आपको कुछ इक्विपमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे एक तो Polution check center की जो मशीन होती है मेन मशीन, वो एक आपके पास लैपटॉप या फिर कंप्यूटर होना चाहिए। उसके साथ आपके पास एक प्रिंटर होना चाहिए, एक आपके पास वेबकैम जो कैमरा होता है वो होना चाहिए। तो इन कुछ इक्विपमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है।
इन सभी चीज़ों के साथ दोस्तों आप अपना एक Polution check center या फिर प्रदूषण जांच केंद्र ओपन कर सकते हैं और बढ़िया कमाई इस business के अंदर कर सकते हैं। बात आती है दोस्तों यदि आप अपना Polution check center open करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी कौन कौन ओपन कर सकता है। तो दोस्तों कोई भी इंडियन सिटीजन जो टेंथ पास है और 18 से 55 वर्ष का है, ये सेंटर ओपन कर सकता है। और इसके लिए कोई ज़्यादा रिक्वायरमेंट या फिर डिग्री या फिर एजुकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। इसके लिए टेंथ पास होना चाहिए और उसके पास अच्छी नॉलेज होनी चाहिए इसकी, तो कोई भी आराम से ये सेंटर ओपन कर सकता है। बात रहती है यदि आप अपना Polution check center open करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको किस किस चीज़ के ऊपर इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी या फिर इसके लिए आपको कितनी जगह की रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों सबसे पहले इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको लाइसेंस बनवाना है, उसके लिए कुछ रजिस्ट्रेशन फीस देनी पड़ती है। उसके बाद आपको जीएसटी नंबर बनवाना है, उसके लिए कुछ खर्चा करना पड़ता है। उसके बाद दोस्तों आपको मशीन खरीदनी है। मशीन दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड है, पचास हजार से साठ हजार, सत्तर हजार, लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, कितने भी रुपए की मशीन खरीद सकते हैं। वैसे दोस्तों यदि बढ़िया क्वालिटी की मशीन खरीदते हैं तो एक लाख से सवा लाख रुपए के बीच आपको मशीन खरीदनी पड़ेगी। वो बेस्ट क्वालिटी की मशीन होती है और आपका काम अच्छे से चलाएगी। वैसे दोस्तों सस्ती मशीन खरीदेंगे तो बाद में समस्या बहुत ज्यादा आएगी, इसलिए आप एक बार में पैसा लगा के अच्छी क्वालिटी की मशीन खरीद लें। उसके बाद दोस्तों आपको खर्चा करना पड़ेगा इक्विपमेंट्स के लिए, यानी लैपटॉप कंप्यूटर के लिए, प्रिंटर के लिए, वेबकैम के लिए, और जो आपको जगह के ऊपर जो आपको एक रूम बनाना है या फिर छोटा सा आपको कैबिन बनाना है उसके लिए खर्चा करना पड़ेगा। दोस्तों आपने देखिए Polution check center के छोटे छोटे कैबिन होते हैं पेट्रोल पंप के ऊपर, छः बाई छः में, पाँच बाई पाँच में आराम से आप अपना एक Polution check center चला सकते हैं। उसके अंदर दोस्तों बाहरी व्हीकल खड़े होते हैं तो आपको जगह की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो आपके पास पाँच बाई पाँच, छः बाई छः का एक कैबिन है, आराम से वो आप फिट कर दे पेट्रोल पंप के ऊपर और वहीं से ये सेटअप कर दें। तो टोटल दोस्तों डेढ़ लाख से दो लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट है, तो आप आराम से अपना एक Polution check center open कर सकते हैं। और जगह दोस्तों हमने आपको बता दी, पाँच बाय पाँच, छः बाई छः में आप अपना कैबिन बना सकते हैं पेट्रोल पंप के ऊपर और वहीं से दोस्तों आप इसके लिए अच्छी कमाई कर सकते हैं और वहीं से दोस्तों आप अपना एक Polution check center operate कर सकते हैं। बात रहती है दोस्तों दी आप अपना Polution check center या फिर प्रदूषण जांच केंद्र ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो सबसे पहले आपके पास अपने पर्सनल डॉक्यूमेंट होने चाहिए, जैसे Aadhaar card, PAN card, voter card. उसके बाद आपके पास अपने बैंक के डॉक्यूमेंट होने चाहिए, पासबुक जैसे होने चाहिए, और आपके पास अपने एजुकेशन के डॉक्यूमेंट होने चाहिए। टेंथ की है तो टेंथ की मार्कशीट हो गया, प्लस टू है तो प्लस टू की मार्कशीट हो गया। उसके बाद photographs, email ID, mobile number. और उसके बाद दोस्तों आपको अपना जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा। जीएसटी नंबर के बगैर आप Polution check center नहीं चला सकते। तो ये सभी डॉक्यूमेंट है, तो आप आराम से अपना एक Polution check center open कर सकते हैं और बढ़िया कमाई इसके अंदर कर सकते हैं। बात रहती है दोस्तों आप अपना एक Polution check center open करना चाहते हैं तो इसके लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे या फिर लाइसेंस कैसे लेंगे। तो दोस्तों आपको बता दें, यदि आप Polution check center open करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इसके लिए लाइसेंस लेना पड़ता है और इसके लिए आपको परिवहन की जो वेबसाइट है उसके ऊपर ही अप्लाई करना पड़ता है। तो दोस्तों हम आपको बताते हैं कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप ministry of road and transport highways की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएं।
जब दोस्तों आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाएंगे तो आपको इनका अच्छा सा इंटरफेस दिखाई देगा। और दोस्तों आप इस वेबसाइट से प्रदूषण जांच केंद्र के बारे में सभी जानकारी ले सकते हैं कि किस स्टेट के अंदर कितनी फ़ीस है और आपको कितना बड़ा कैबिन बनाना पड़ता है और आपको इसके अंदर किस सर्विस के लिए कितना कमीशन दिया जाता है। इस वेबसाइट से दोस्तों आपको सभी जानकारी मिल जाएगी। और दोस्तों आपको प्रदूषण जांच केंद्र के लिए आवेदन करना है तो दोस्तों आपको ऊपर की तरफ एक ऑनलाइन सर्विस का ऑप्शन मिलेगा। जब दोस्तों आप ऑनलाइन सर्विस के ऊपर अपना कर्सर लेके जाएंगे तो बहुत सारे ऑप्शन ओपन होंगे। इसके अंदर से दोस्तों आपको PUCC के ऊपर क्लिक करना है। जब दोस्तों आप PUCC के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और उसके ऊपर बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहाँ दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा रजिस्टर नाउ का। ठीक है दोस्तों, आप रजिस्टर नाउ के ऊपर क्लिक करें। जब दोस्तों आप रजिस्टर नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होगा। ठीक है दोस्तों, इस फॉर्म के अंदर दोस्तों आपको वह सभी डिटेल भरनी है जो आपसे पूछी गई है। दोस्तों सबसे पहले आपको सेंटर डिटेल भरनी है, फिर PUC centre address भरना है और फिर एथोराइज पर्सन कॉन्टैक्ट डिटेल भरनी है। एक एक करके दोस्तों आपको सभी डिटेल भरनी है। सबसे पहले दोस्तों आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको PUC centre name भरना है कि आप किस नाम से सेंटर चलाना चाहते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके सामने दो ऑप्शन मिलेंगे, एक ऑफिस का और एक PUC application ID का। दोस्तों ये ऑप्शनल है, आपको ऑफिस भरना पड़ेगा कि आपका ऑफिस कहाँ है, आपका ऑफिस है, आप कहाँ से अप्लाई कर रहे हैं, घर से कर रहे हैं या कहीं ऑफिस से कर रहे हैं, वो डिटेल भरनी है। फिर आपको अथोराइज पर्सन नेम डालना है कि आपका नेम क्या है वह डालना है। फिर दोस्तों PUC centre address detail भरनी है। इसके अंदर दोस्तों आपको फर्स्ट एड्रेस भरना है और सेकंड एड्रेस भरना है। दो एड्रेस दोस्तों इसके अंदर आपको डालने हैं। फिर दोस्तों आपको अपना पिन कोड डालना है। पिन कोड डालने के बाद दोस्तों आपको एथोराइज पर्सन कॉन्टैक्ट डिटेल भरनी है। इसके अंदर दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर भरना है और अपनी ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी के बाद दोस्तों आपको ऑफिस नंबर डालना है। यदि आपके पास ऑफिस नंबर है तो आप भर सकते हैं, वरना इसे छोड़ सकते हैं। फिर दोस्तों यूजर नेम डालना है और फिर पासवर्ड और कन्फर्म पासवर्ड। फिर आपको अपना पासवर्ड डालना है और उसके बाद अपना कन्फर्म पासवर्ड यानी दोबारा पासवर्ड इसके अंदर डालना है। सभी डिटेल दोस्तों आपको अच्छे से भरनी है और एक बार पूरी डिटेल चेक करनी है कि आपने स्टेट डाला है, ईमेल आईडी डालनी है और मोबाइल नंबर डाला है वो सही है। क्योंकि दोस्तों आपकी सभी चीज़ें सही है तभी आपको लाइसेंस दिया जाएगा, वरना दोस्तों आपको सेंटर के लिए लाइसेंस नहीं दिया जाएगा। दोस्तों आपकी सभी डिटेल सही है तो आप कैप्चा फिल करें, यानी आपको नीचे कैप्चा दिए गए हैं वही सेम का सेम आप फिल करते हैं और फिर रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर दें। जैसे ही दोस्तों आप रजिस्टर के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट के पास चली जाएगी और फिर दोस्तों डिपार्टमेंट से आपके पास कुछ दिन के बाद कॉल आ जाएगी और आपको लाइसेंस दे दिया जाएगा और फिर आप अपनी लोकेशन के ऊपर अपना प्रदूषण जांच केंद्र ओपन कर सकते हैं और अपनी अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे आप प्रदूषण जांच केंद्र के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपको यह फॉर्म फिल करने में कुछ भी प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, हम यह पूरा फॉर्म आपको अलग से फिल करके दिखा देंगे।
अब बात करते हैं दोस्तों, यदि आप प्रदूषण जांच केंद्र ओपन करना चाहते हैं तो आपको इसके अंदर कितना कमीशन दिया जाता है। तो दोस्तों, यदि आप प्रदूषण जांच केंद्र ओपन करते हैं तो इसके अंदर आपको प्रदूषण लाइसेंस के हिसाब से कमीशन दिया जाता है। एक दिन में आप कितने लाइसेंस बनाते हैं उस हिसाब से आपका कमीशन बनता है। दोस्तों, यदि कोई पर्सन यदि अपने बाइक का एक साल का प्रदूषण लाइसेंस बनवाता है तो लगभग एक सौ पचहत्तर से दो सौ रुपये लगते हैं। उसके अंदर दोस्तों कम से कम पचहत्तर रुपये गवर्नमेंट को देना पड़ता है और लगभग सौ रुपये के आसपास कमीशन प्रदूषण जांच केंद्र के मालिक का होता है। तो दोस्तों दिन भर में यदि आप दस बाइक निकालते हैं तो आपको हज़ार रुपये का कमीशन मिलता है। इस हिसाब से दोस्तों आप दिन में बीस से तीस बाइक निकाल लेंगे तो आपको दो से तीन हज़ार रुपये कमीशन मिलेगा और प्रति महीना आप आराम से पचास से साठ हज़ार रुपये कमा सकते हैं। ऐसे दोस्तों यदि आप कम लाइसेंस बनाएंगे तो आपको कम कमीशन होगा और यदि आप ज़्यादा बाइक निकालेंगे तो आपको ज़्यादा कमीशन होगा। और दोस्तों दूसरे व्हीकल के प्रदूषण लाइसेंस के लिए अलग अलग कमीशन होता है और दोस्तों इसके अंदर स्टेट वाइज अलग अलग फीस होती है। तो दोस्तों सभी व्हीकल के कमीशन के बारे में जानना चाहते हैं तो दोस्तों आप हमारे वेबसाइट को विजिट करें। वहाँ दोस्तों हमने सभी व्हीकल के बारे में बताया कि किस व्हीकल पर आपको कितना कमीशन दिया जाता है और किस स्टेट के अंदर कितनी एप्लीकेशन फ़ीस है। सभी डिटेल दोस्तों हमने विस्तार से बताई है वेबसाइट के ऊपर। तो दोस्तों आप हमारी वेबसाइट को विजिट करें। तो दोस्तों ऐसे आप अपना प्रदूषण जांच केंद्र ओपन कर सकते हैं और एक छोटा सा business एस्टेब्लिश करके अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। दोस्तों यदि आप इस business के बारे में और ज़्यादा विस्तार से पढ़ना चाहते हैं या फिर कमीशन के बारे में या फिर फीस के बारे में और ज़्यादा विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट को विजिट करके सभी जानकारी ले सकते हैं। वेबसाइट का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है। तो दोस्तों यदि आपका इसके बारे में कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और किसी business franchise या फिर योजना संबंधी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।